भाई लोग, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप जो है अपने bajaj emi card में अपना ईएमआई का पेमेंट कैसे कर सकते हो। अगर आपने bajaj emi card को यूज करके कोई सामान यहां पर ईएमआई पर बाई किया हुआ है और आपको उसके ईएमआई का पेमेंट करना है, कोई ईएमआई अगर आपकी मिस हो गई है और आपको उस ईएमआई का पेमेंट करना है, या फिर आप जो है एडवांस ईएमआई का पेमेंट करना चाहते हो, या फिर अगर आपको फुल पेमेंट अपना करना है, पूरा लोन क्लोज करना है एक साथ पेमेंट करके, तो कैसे आप जो है ईएमआई का पेमेंट कर सकते हो, आइए मैं आपको लाइव जो है बताता हूं, क्योंकि मैंने भी यहां पर bajaj emi card को यूज करके एक सामान यहां पर ईएमआई पर बाई किया हुआ है। तो आइए मैं आपको बताता हूं कैसे आपको इसमें ईएमआई का पेमेंट जो है करना होगा खुद से। करने के लिए आप एक काम करना, सबसे पहले जो है आप बजाज के ऐप को डाउनलोड करके अपना मोबाइल नंबर डाल के ओटीपी से लॉगिन कर लेना, जो नंबर आपके ईएमआई कार्ड में रजिस्टर होगा। लॉगिन करने के बाद आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको एक काम करना होगा, आपको सबसे ऊपर में एक ऑप्शन मिल जाएगा, यहां पर टैप करोगे आपके सामने यहां पर कई सारे ऑप्शन ओपन हो जाएंगे, जहां पर आपको पहला ही ऑप्शन मिल जाएगा लोन पेमेंट का, यहां पर टैप कर देना। यहां पर टैप करने के बाद आपको यहां से सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, अदर पेमेंट्स वाले, यहां पर क्लिक कर देना। यहां पर क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट कर लेना। यहां पर आपको आपके सारे लोन मिल जाएंगे, जितने लोन आपके bajaj emi card पे चल रहे होंगे। आप लोग देख सकते हो प्रेजेंट टाइम पे हमारा यहां पर bajaj emi card पे केवल एक ही लोन चल रहा है, जिसकी ईएमआई यहां पर सत्रह सौ सतहत्तर रुपए है। तो इसका पेमेंट करने के लिए आपको यहां से इसको टैप करके नीचे से प्रोसीड पे आपको टैप करना होगा। फिर आपके सामने पेमेंट करने का पेज ओपन हो जाएगा। यहां से आपको सिलेक्ट करना होगा कि आप जो है कौन सा ईएमआई पेमेंट करना चाहते हो। अगर आपको अपना फुल पेमेंट करना है तो इस वाले ऑप्शन को चूज करके आप अपना फुल पेमेंट कर सकते हो। फुल पेमेंट करके आप अपना लोन क्लोज कर सकते हो। अगर आपको एडवांस ईएमआई का पेमेंट करना है तो एडवांस ईएमआई वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप एडवांस में ईएमआई का पेमेंट कर सकते हो। अगर आपकी कोई ईएमआई यहां पर मिस हो चुकी है और आपको उस ईएमआई का पेमेंट यहां पर करना है तो इस वाले ऑप्शन को चूज करके आप यहां पर मिस ईएमआई का पेमेंट कर सकते हो। अगर आपको अपना सेटलमेंट अमाउंट का पेमेंट करना है तो लास्ट वाले ऑप्शन को चूज करके आप यहां पर अपना सेटलमेंट अमाउंट का पेमेंट कर सकते हो। तो यहां से इतने सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं अपना ईएमआई का पेमेंट करने के लिए। तो भाई लोग आप यहां से चूज कर लेना जो भी ईएमआई आपको यहां से पेमेंट करना हो। तो हमको यहां पर एडवांस ईएमआई का मान लो पेमेंट करना है तो इस वाले ऑप्शन को हम यहां से चूज करेंगे। उसके बाद हमारे सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा कि आपको किस महीने का ईएमआई यहां पर एडवांस में पेमेंट करना है। मैक्सिमम आप जो है पांच ईएमआई यहां पर एडवांस में पेमेंट कर सकते हो, तो यहां पर टैप कर देना। भाई लोग यहां से आपको चूज करना होगा कि आपको कौन से महीने का एडवांस में ईएमआई पेमेंट करना है, यहां से टैप कर देना। उसके बाद भाई लोग यहां पर आपको नीचे जो है अमाउंट बता दिया जाएगा, इतना अमाउंट आपको पेमेंट करना है। यहां से आप जो है अमाउंट चेक कर लेना। उसके बाद पेमेंट करने के लिए नीचे चले आना, प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करोगे, आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा पेमेंट करने का। तो पेमेंट आपको कहां से करना है वो चीज आप यहां से चूज कर लेना, जहां से आपको पेमेंट करना है। अगर आपको अपने बजाज यूपीआई से पेमेंट करना है तो यहां से इसको चूज करके यूपीआई से अपना यूपीआई पिन डाल के पेमेंट कर देना, पेमेंट आपका हो जाएगा।
अगर आपको कहीं और से पेमेंट करना है, debit card, UPI, net banking, तो आप यहां से ऑप्शन को चूज करके पेमेंट कर सकते हो। आपको जहां से भी पेमेंट करना हो उसको चूज करके नीचे से पे नाउ पे क्लिक करोगे, आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा यूपीआई पिन डालने का। तो अपना यूपीआई पिन डाल के आप जो है जैसे ही ओके करोगे तुरंत आपका पेमेंट यहां पर हो जाएगा। मेरे को यहां पर पेमेंट नहीं करना है, वरना मैं आपको लाइव जो है पेमेंट करके दिखा देता। इतना ही कर दोगे आपका पेमेंट यहां पर कंप्लीट हो जाएगा, आपके bajaj ईएमआई कार्ड का ईएमआई यहां पर जमा हो जाएगा। तो ऐसे करके आपको बहुत ही आसानी से अपने bajaj ईएमआई कार्ड में अपना ईएमआई का पेमेंट जो है करना होगा। मैंने आपको यहां पर प्रोसेस बता दिया कैसे आपको करना है। I hope आप जान गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करना, ऐसे और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। साथ में अगर आप ऑनलाइन अर्निंग करना चाहते हो तो उसके लिए आप एक काम करो, सबसे पहले हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो यार, क्योंकि मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे कई सारे ऑनलाइन अर्निंग के कैशबैक ऑफर जो है देता रहता हूं। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको ऑनलाइन अर्निंग करना है तो सबसे पहले जाके आप जो है टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो।